Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, AIPVT यानी कि वेटनरी के mop up round का रिजल्ट आ चुका है और इसमें देखने वाली बात यह है कि जो इस बार mop up round की Cutoff रही है category वाइज वो बहुत ही डाउन रही है। ये इतिहास में पहली बार हुआ है कि वेटनरी की इतनी डाउन Cutoff गई है। मैं आपको यहां पर category wise Cutoff बताऊंगा mop up round की। मैंने इसको ये देख के तीन चार बार चेक किया कि इतनी कम Cutoff कैसे जा सकती है, कहीं मैं इसमें Cutoff निकालने में कोई गलती तो नहीं कर रहा हूं। लेकिन फिर भी मैंने तीन चार बार चेक करने के बाद देखा कि ये वास्तव में ही Cutoff इतनी डाउन ही है। तो मैं यहाँ पर आपको category wise Cutoff बता देता हूं। तो सबसे पहले हम बात करें ओपन कैटेगरी की, government सेक्टर की जो government seat है उसकी बात करें तो ओपन कैटेगरी की one lakh nine thousand eight hundred fifty five all India rank, जिस कैंडिडेट के मार्क्स 473 थे, ओपन कैटेगरी की Cutoff 473 मार्क्स रही है। जिस कैंडिडेट के 473 मार्क्स थे उसको सरदार कृषि नगर मिला है। इसके बाद private सेक्टर की बात करें ओपन कैटेगरी में, तो जिस कैंडिडेट के दो lakh eleven thousand six hundred forty five rank थी, जिसके मार्क्स थे 385, उसको जो एम जे एफ सी यानी कि Mahatma Jyotiba Phule college of veterinary sciences है चौमू का, वो मिला है। ओबीसी कैटेगरी की government सेक्टर की बात करें हम तो one lakh forty thousand six hundred eighty two rank, जिसके फोर फोर थ्री मार्क्स थे, उसको कश्मीर मिला है, वेटनरी कॉलेज कश्मीर मिला है। ओबीसी कैटेगरी में private सेक्टर की बात करें तो three lakh ninety seven thousand one hundred sixty one rank पर, जिसके टू सेवेंटी टू मार्क्स थे, अरावली वेटनरी कॉलेज सीकर का मिला है। अब हम बात करेंगे ईडब्ल्यूएस की। तो ईडब्ल्यूएस में government सेक्टर में one lakh sixty four thousand nine hundred sixty eight rank पर, जिसके फोर ट्वेंटी टू मार्क्स थे, वेटनरी कॉलेज लातूर मिला है। private सेक्टर की बात करें तो ये काफी डाउन गया है, six lakh seventy two thousand two hundred thirty eight rank, जिसके वन सिक्सटी थ्री मार्क्स थे, रोहतक का private सेक्टर का कॉलेज मिला है। एससी कैटेगरी की government सेक्टर की बात करें तो one lakh seventy five thousand six hundred fifty three rank, जिसके फोर हंड्रेड थर्टीन मार्क्स थे, आइजोल मिजोरम का कॉलेज मिला है। Private सेक्टर एससी कैटेगरी में two lakh thirty thousand five hundred sixty two rank पर, जिसके थ्री हंड्रेड सेवेंटी टू मार्क्स थे, रोहतक का private सेक्टर का कॉलेज मिला है। एसटी कैटेगरी की बात करें government सेक्टर की तो two lakh two thousand three hundred five rank पर थ्री नाइन्टी थ्री जिसके मार्क्स थे, नादिया वेस्ट बंगाल का वेटनरी कॉलेज मिला है। Private सेक्टर एसटी कैटेगरी में two lakh eighteen thousand seven hundred seventy six rank पर जिसके थ्री एट्टी मार्क्स थे, रोहतक का वेटनरी private सेक्टर का कॉलेज मिला है। तो ये है category wise Cutoff. जो हम आशा कर रहे थे उससे काफी डाउन मार्क्स पर क्लोज हुआ है ओपन कैटेगरी का रैंक, यानी कि ओपन कैटेगरी काफी डाउन रैंक पर क्लोज हुआ है। अभी स्ट्रे के लिए कितनी वैकेंसी बचती हैं ये तो इसकी ज्वाइनिंग के बाद ही पता लगेगा, लेकिन स्ट्रे में तो इससे भी काफी डाउन Cutoff जाएगी। तो ये Cutoff है वेटनरी की, AIPVT की mop up round की। आप इसकी वेबसाइट पर इसका पूरा रिजल्ट देख सकते हैं। तो ये काफ़ी डाउन Cutoff रही है और ये इतिहास में पहली बार इतनी कम Cutoff गई है, क्योंकि जनरली mbbs से 60 से 70 मार्क्स हमेशा वेटनरी की Cutoff डाउन जाती है, लेकिन इस बार इसमें काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिला है। कारण इसका यही है कि नीट का एग्जाम नज़दीक आ रहा है, सेवनटीन्थ जुलाई को डिक्लेयर हो चुका है। स्टूडेंट mbbs bds को ज़्यादा लाइक कर रहे हैं और वो सोच रहे हैं कि अभी आने वाले टाइम में जब एग्ज़ाम इतना नज़दीक है तो वेटनरी और ayush क्यों लिया जाए, इसमें हमें mbbs की ही तैयारी करनी चाहिए, mbbs course के लिए ही तैयारी करनी चाहिए। इसका कारण ये भी है एक। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।